नमस्कार, dtv Bharat देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ उत्कर्ष कुमार। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक की है, जहां पर तमाम बातें जो निकल कर सामने आई है, इसमें बताते चले कि आठवीं कक्षा के तक के स्कूल जो हैं वो अब खोल दिए जाएंगे। और यही आप देख सकते हैं, ये अभी सीएम हाउस के बाहर हम हैं, जहां पर क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक हुई है, जिसमें कोरोना की स्थिति की समीक्षा की गई है। हालांकि नीतीश कुमार ने ट्वीट करते हुए कहा है कि आठवीं कक्षा तक के सभी विद्यालय पचास प्रतिशत यानी कि हाफ जो है अल्टरनेट डेज पे खुलेंगे। पचास प्रतिशत एक दिन आएंगे तो दूसरे दिन पचास प्रतिशत बच्चे आएंगे। हालांकि नौवीं के ऊपर के कक्षाओं से संबंधित सभी विद्यालय एवं महाविद्यालय तथा कोचिंग संस्थान शत प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुलेंगे, यानी कि आठवीं के नीचे तक जो भी स्कूल हैं या कोचिंग संस्थान है वो पचास प्रतिशत क्षमता के साथ खुलेंगे और उसके ऊपर के जो भी हैं वो पूर्ण क्षमता के साथ, यानी कि जितने रहते थे उतने ही खुलेंगे। अंदर जो बैठक चली है उसके बाद जो निकल कर बातें सामने आई, हालांकि दूसरी बात यह भी आई कि सभी सरकारी कार्यालय प्रतिदिन सामान्य रूप से खुलेंगे, केवल टीका प्राप्त जो लोग हैं वही प्रवेश कर पाएंगे। हालांकि तीसरी है, सभी दुकान, प्रतिष्ठान, शॉपिंग मॉल एवं धार्मिक स्थल सामान्य रूप से खुलेंगे। सभी पार्क उद्यान छः बजे से अपराह्न दो बजे तक, यानी छः बजे से दो बजे तक खुलेंगे। Cinema hall, club, gym, stadium, swimming pool, restaurant और तमाम जहां पर लोग खाना खा सकते हैं वहां पचास प्रतिशत क्षमता के साथ खुलेंगे। जो चौथा नोटिफिकेशन है उसमें जिला प्रशासन की पूर्ण अनुमति से सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आयोजन की जो विवाह तथा और भी जो कई कार्यक्रम होते हैं उसकी अनुमति दे दी गई है, जहां पर दो सौ लोग से ज़्यादा जो है वो अंदर जा सकते हैं और वहां पर सभाओं में यूँ कह सकते हैं कि शिरकत कर सकते हैं। और पांचवी चीज़ यह है कि सभी जो बिहार वासियों को कोविड के कारण अभी भी सावधानी बरतने की बात कही गई है, मास्क पहनने की बात कही गई है और मुख्यमंत्री ने इसको ट्वीट करके जानकारी दी है। यानी कि कुल चार बातें जो है वो सामने आई कि अब तमाम धार्मिक स्थलों पर चार सौ आदमी तक जा सकते हैं, शादी विवाह में चार सौ आदमी तक जा सकते हैं, माफ़ करें दो सौ आदमी तक जा सकते हैं। इतना ही नहीं, आठवीं के नीचे तक जो भी स्कूल हैं वो पचास प्रतिशत क्षमता के साथ खुलेंगे, उसके ऊपर के जो रहेंगे वो पूर्ण रूप से खुल सकते हैं। जितने भी सरकारी कार्यालय हैं वहाँ पर तमाम लोग जो हैं अपने समय से जा सकते हैं और समय से आ सकते हैं, यानी कि पूर्ण रूप से सब कुछ वापस से ठीक कर दिया गया। हालांकि जो लॉकडाउन की बातें थी वो ख़त्म कर दी गई है। अब लॉकडाउन जो है वो बिहार में नहीं रहेगा। नाइट कर्फ्यू जैसी बातें जो हैं वो कल से ख़त्म हो जाएंगी। छः तारीख है और कल से जो नया रूटीन रहेगा कोरोना को लेकर वो बदल दिया जाएगा। सड़कों पर लोग फिर से नजर आएंगे, जो रेस्टोरेंट हैं और तमाम जगह हैं वहाँ पर पचास प्रतिशत क्षमता के साथ लोग बैठ सकेंगे। सिनेमा हॉल और जिम भी है वो खोल दिया जाएगा। इस वक्त हम मौजूद हैं सीएम हाउस के बाहर, जहाँ पर अंदर क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक हुई है और इस बैठक में तमाम ज़िलों के ज़िला अधिकारी जो थे वो भी मौजूद थे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से।